आज बनाते हैं ये बहुत ही लाजवाब सा Yakhni Chicken Pulao. तो उसके लिए मैंने सबसे पहले ये सारे खड़े मसाले ले लिए हैं और इनको मैंने भुना नहीं है, ऐसे ही मैं इनको कच्चा मिक्सी में थोड़ा सा दरदरा पीस लूँगी। एक पैन में मैंने ऑयल गरम करा है, उसमें डाला है जीरा और डाले हैं चॉप्ड प्याज। चॉप्ड प्याज आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहें तो लंबे भी काट लें, चाहें तो ज़्यादा लें या कम लें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसकी क्वांटिटी कितनी ज़्यादा लेना चाहते हैं। इसके बाद मैं डालूंगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। वैसे यखनी चिकन पुलाव में अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं या मेरे हिसाब से भी डाल सकते हैं। Then मैंने चिकन को अच्छे से वॉश करके रख दिया था। इसके अंदर मैंने डाले चिकन के पीसेस और इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। चिकन के अंदर आप जैसे ही चिकन डालेंगे, चिकन फ्रेश होगा तो वो अपना वाटर रिलीज़ करता है। उसके बाद मैंने इसके अंदर जो मसाला पीसा था वो मसाला मैंने डाल दिया और उसी के साथ इसमें नमक भी मिला दिया है। इसको हम अच्छे तरीके से चिकन के साथ मिक्स करेंगे और हल्का सा पानी डाल के ना इसको हम भुनने के लिए अच्छे तरीके से रख देंगे ताकि ये जो मसाला है इसका जो पूरा का पूरा फ्लेवर है वो चिकन के अंदर अच्छी तरीके से चले जाए। थोड़ी देर के बाद जब मैंने देखा तो इसके अंदर ऑयल रिलीज़ हो चुका था। इसको मैंने अच्छी तरीके से मिक्स किया और उसके बाद मैंने चावल को आधा घंटा पहले सोख करके रख दिए थे। उन चावलों को मैंने इसके साथ अच्छी तरीके से मिला दिया। उसके बाद इसका जो मेन जो चावल है ना वो दही में पकते हैं, तो मैंने इसके अंदर नाइन्टी परसेंट दही डाला और थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाला। उसके बाद मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स करा। इस यखनी पुलाव के अंदर और कोई भी मसाला नहीं जाता, सिर्फ उन्हीं मसालों से ये बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। Then उसके बाद जैसे ही ये सारा पानी इसका हो जाए, चावल में आप उसी हिसाब से डालिएगा जिस हिसाब से आपका चावल पानी लेता है। इसमें मिलाया है मैंने बहुत सारा हरा धनिया, जो कि मैं अपने हर रेसिपी में बहुत ज़्यादा मिलाती हूँ। हाँ, आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसके अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर है, बट क्योंकि जिसको कहते हैं ना कि जिसमें चावल रेडी होते हैं वो दही में तैयार होते हैं, तो इसलिए अंदर इसके अंदर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है। उसके साथ मैंने खाने के लिए बनाया था ये कुकुम्बर का रायता, तो मैंने उसके लिए कुकुम्बर को अच्छे तरीके से ग्रेट कर लिया, उसमें मिलाया दही। मैंने इसमें नमक इसलिए अभी नहीं मिलाया क्योंकि मैं खाते वक्त इसमें ज़रूर नमक मिलाती, अदरवाइज़ खीरा अपना पानी रिलीज़ कर लेगा तो बहुत लिक्विड ही हो जाता है। Then मैंने इसको सर्व किया था इस खीरे वाले रायते और लच्छे वाले प्राय प्याज के साथ। बहुत ही टेस्टी लगता है ये कॉम्बिनेशन, आप खा के देखिएगा।